Hello everyone, welcome to Shine Academy. इस video में हम लोग बात करने वाले हैं laws of exponents के बारे में। laws of exponent किस तरीके से आते हैं, इनका इस्तेमाल हम किस तरीके से करते हैं और ये जो फॉर्मूलेज है वो किस तरीके से हम प्रूफ करते हैं, ये सब आपको आना चाहिए। laws of exponents एक बहुत ही बेसिक टॉपिक है जो आपको आना चाहिए, क्योंकि ये हर जगह मैथ्स में इस्तेमाल होता है और काफ़ी लोग इन फॉर्मूलेज को याद कर लेते हैं बट उनको इनका प्रूफ नहीं आता है। अगर हमको प्रूफ आता है तो हमारी जो लॉजिक बिल्डिंग होती है वो बहुत अच्छी तरीके से होती है और मैथ्स पढ़ने में हमको काफ़ी आसानी रहेगी। तो इसके लिए ही मैं आपको लॉजिक बिल्डिंग कराने की कोशिश करूंगा। तो हम समझते हैं कि ये जो फॉर्मूलेज हैं वो किस तरीके से काम करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि exponents क्या होते हैं। कहीं पर भी जैसे आपने देखा होगा कि टू की पावर मान लो फाइव लिखा हुआ है, तो ये जो टू है उसको हम बोलते हैं हमारा बेस और ये जो फाइव है उसको हम बोलते हैं हमारा exponent. तो जो पावर होती है किसी भी नंबर की उसको हम exponent बोलते हैं। तो यहां पर तो हमने नंबर लिए थे टू और फाइव पावर थी उसकी, बट अगर हम इसको जनरल फॉर्म में लिखेंगे तो हम क्या बोल देंगे कि कोई नंबर ए है और उसकी पावर कितनी है, उसकी पावर है एक्स। तो उस केस में जो exponent है वो हमारा एक्स हो जाएगा और जो नंबर है यानी कि ए वो हमारा बेस हो जाएगा। तो जैसे टू की पावर फाइव लिखा है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि हमने टू को खुद से पांच बार मल्टीप्लाई कर दिया। तो आप देख सकते हो कि ये जो वैल्यू है वो इसके बराबर है। तो इसी तरीके से ए की पावर x का क्या मतलब हो जाएगा कि हमने a को a से x time multiply कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो चीज है वो हमने फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करी है टू को, और इधर आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमने x times multiply किया हुआ है। तो अगर आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है तो अब हम laws of exponents को स्टडी कर सकते हैं। सबसे पहले हमारे पास आता है Multiplication Rule. अब आप इसको अभी के लिए भूल जाइए, हम इसको बेसिक से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास लिखा होता है टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर फाइव। अब आप मान लीजिए कि आपको कोई फॉर्मूलेज नहीं आते हैं, तो हम क्या करेंगे, हम देखते हैं कि इसका मतलब क्या है। टू की पावर थ्री को हम लिख सकते हैं two into two into two. तो आप देखिए कि हमने पहला जो टू की पावर थ्री है उसको यहाँ पे लिख दिया। इसी तरीके से अगर हम टू की पावर फाइव की बात करें तो उसको हम लिख सकते हैं two into two into two into two, यानी कि टू को हमने फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप देखिए कि यहाँ पे हमें टू जो है वो थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करने मिला है और यहाँ पे हमें टू फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करने मिला है। अगर हम इस पूरे की बात करें तो हमारे पास टू कितनी बार मल्टीप्लाई हुआ है, हमारे पास टू मल्टीप्लाई हुआ है टोटल आठ बार, तीन बार इधर से वो हमने ऐसे लिख लिया और पांच बार इधर से तो वो हमने इस तरीके से लिख लिया है। अब आप देखिए कि ये जो पूरी चीज है वो क्या लिखी हुई है, टू का मल्टीप्लाई है एट टाइम्स, तो इसको हम शॉर्ट में क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिखेंगे टू की पावर एट। तो इस तरीके से अगर हमारे पास टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर फाइव था तो उसको हमने लिख दिया डायरेक्टली टू की पावर एट। अब ये चीज हमको बार बार नहीं करनी पड़े, इसके लिए हमने एक ऐसा फॉर्मूला बना दिया। तो अगर हमारे पास आता है कि फाइव की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर सेवन कितना होगा, तो हम वापस से बोलेंगे कि पहले ब्रैकेट में फाइव जो है वो थ्री टाइम मल्टीप्लाई हुआ है और दूसरे ब्रैकेट में सेवन टाइम्स हुआ है, तो टोटल टेन टाइम्स हमने फाइव को मल्टीप्लाई किया है। तो इसके लिए हम बोल देंगे कि फाइव की पावर थ्री प्लस सेवन आने वाला है, यानी कि फाइव की पावर टोटल हमारे पास टेन आंसर आ जाएगा। तो इसी चीज को हम Multiplication Rule बोलते हैं और ये जो फॉर्मूला है वो इस तरीके से आता है। अब हम इस फॉर्मूले का प्रूफ देख लेते हैं। इस फॉर्मूले में हमारे पास है ए की पावर x इंटू ए की पावर y। अब a की पावर x का क्या मतलब है, मैंने आपको अभी बताया था। A की पावर x का मतलब है कि हमने a को खुद से ही x टाइम मल्टीप्लाई किया है। तो पहले ब्रैकेट में हमारे पास क्या आ गया, x टाइम्स a का मल्टीप्लाई। इसी तरीके से हम दूसरे ब्रैकेट की अगर बात करें तो दूसरे ब्रैकेट में हमारे पास a इंटू ए कितनी बार आने वाला है, वो आने वाला है हमारे पास y टाइम्स। तो टोटल हमको a कितनी बार मिला है, टोटल हमको a मिला है x प्लस y टाइम्स, क्योंकि पहले ब्रैकेट से x टाइम्स और दूसरे ब्रैकेट से y टाइम्स, तो टोटल हमको x प्लस y टाइम्स a मिला है। तो इसी चीज को हम शॉर्ट फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, this is equal to a की पावर x प्लस y। तो यहां से हमारे पास a की पावर x इंटू ए की पावर y वाला फॉर्मूला आ चुका है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट एक बात आपको समझ में आनी चाहिए कि अगर हम लेफ्ट से राइट जा सकते हैं तो हम राइट से लेफ्ट भी वापस आ सकते हैं। इसका क्या मतलब है, इसका सिंपल सा ये मतलब है कि टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर फाइव अगर टू की पावर एट के बराबर है तो इसको हम उल्टा भी लिख सकते हैं। हम लिख सकते हैं कि कहीं पे मान लो थ्री की पावर एट हमको गिवन था तो उसको हम ब्रेक कर सकते हैं थ्री की पावर फाइव इंटू थ्री की पावर थ्री में। अगर हमारा मन होता तो हम इसको ब्रेक कर लेते थ्री की पावर टू इंटू थ्री की पावर सिक्स में। हम इसी चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं कि थ्री की पावर वन इंटू थ्री की पावर सेवन। कुल मिला के आपको ये समझ में आना चाहिए कि हम लेफ्ट टू राइट भी जा सकते हैं, जो कि हम अभी देख ही रहे थे, और हम राइट टू लेफ्ट भी जा सकते हैं, जो कि मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। तो राइट टू लेफ्ट जाने का भी हमको कभी-कभी सवाल में जरूरत पड़ सकता है, तो उसके लिए हमको ये चीज आनी चाहिए। तो आई होप कि आपको Multiplication Rule समझ में आ रहा होगा। अब हम बढ़ते हैं Division Rule की तरफ। तो Division Rule क्या कहता है वो हम समझ लेते हैं। मान लो कि ये फॉर्मूला आपको नहीं आता, हम बेसिक से समझने की कोशिश करेंगे।
फॉर एग्जाम्पल हमको दिया हुआ है फाइव की पावर सेवन अपॉन फाइव की पावर थ्री। इसका क्या मतलब है कि हमने ऊपर फाइव को सेवन टाइम्स मल्टीप्लाई किया हुआ, तो हमने ऊपर five into five into five यानी कि सेवन टाइम्स फाइव को मल्टीप्लाई कर दिया। और नीचे आप देख रहे हो कि फाइव की पावर थ्री है, इसका मतलब नीचे हमने five into five into five यानी कि थ्री टाइम्स फाइव को मल्टीप्लाई कर दिया। अब आपको एक बेसिक चीज मालूम होगी कि जब ऊपर नंबर और नीचे नंबर सेम होता है तो वो कट जाता है। तो फाइव इस वाले फाइव से कट गया, ये वाला फाइव इस वाले फाइव से कट गया और ये वाला फाइव इस वाले फाइव से कट गया। अब आप देखिए कि ऊपर फाइव चार बार बच चुका है, यानी कि आंसर कितना आ गया, हमारा आंसर आ गया five into five into five into five. और इस चीज को हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं फाइव की पावर फोर। तो अब आप देखिए कि बेसिक तरीके से इसको सॉल्व करने से हमारे पास क्या आ रहा है, फाइव की पावर सेवन माइनस थ्री अगर हम करते तब भी हमारे पास कितना आता, फाइव की पावर फोर। तो इसी चीज को हम एक और एग्जाम्पल से देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास लिखा होता है टू की पावर सिक्स अपॉन टू की पावर फोर। तो इसका मतलब क्या था कि ऊपर हम लिखते two into two into two यानी कि सिक्स बार हम टू का मल्टीप्लाई कर देते, और नीचे क्या आता तो नीचे टू की पावर फोर है, इसका मतलब two into two into two into two यानी कि चार बार मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वाला टू इससे कटेगा, ये वाला इससे कट जाएगा, इस तरीके से सारे टू कट जाएंगे। तो हमारे पास आंसर में क्या आ रहा है, हमारे पास आंसर में आएगा टू इंटू टू, जिसको कि हम लिख सकते हैं टू का स्क्वायर। अब आप यहाँ पे नोटिस कर लीजिए कि यहाँ पर भी हम अगर सेम बोलेंगे तो ये कितना आ जाएगा, टू की पावर सिक्स माइनस फोर, और वो भी किसके बराबर आता है, टू की पावर टू के बराबर। तो इसी चीज को हमने एक फॉर्मूले से डिनोट कर दिया है। अब ये फॉर्मूले का प्रूफ किस तरीके से आता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास लिखा हुआ है ए की पावर एक्स अपॉन ए की पावर वाई। इस चीज का क्या मतलब होता है, यानी कि ऊपर हमने ए का मल्टीप्लाई कितनी बार किया हुआ है, एक्स टाइम किया हुआ है क्योंकि पावर कितनी है एक्स, और नीचे हमने मल्टीप्लाई कितनी बार किया हुआ है वाई टाइम्स क्योंकि पावर कितनी है वाई। तो ये हमने ऊपर लिख दिया एक्स टाइम्स मल्टीप्लाई और ये हमने नीचे लिख दिया वाई टाइम्स मल्टीप्लाई। अब वापस आपको मालूम है कि ऊपर वाले जो ए हैं वो नीचे वाले ए से कट जाएंगे, तो न्यूमरेटर में जो ए है वो कितने बचेंगे, वो बचेंगे x माइनस वाई, क्योंकि नीचे वाले जो ए हैं वो ऊपर वाले ए से कट जाएंगे। तो इस तरीके से ए की पावर x अपॉन ए की पावर y वाला फॉर्मूला ड्राइव किया जा सकता है। अब जो चीज मैंने अभी आपको बोली थी कि हम लेफ्ट टू राइट अगर जा सकते हैं तो हमको राइट टू लेफ्ट जाना भी आना चाहिए। इसका क्या मतलब है, फॉर एग्जाम्पल कहीं पे लिखा हुआ है थ्री की पावर एट, तो हम इसको लिख सकते हैं थ्री की पावर ट्वेल्व अपॉन थ्री की पावर फोर। आप देख सकते हो कि ये और ये वैल्यू सेम है। इसी तरीके से हम इसको कैसे लिख सकते थे, थ्री की पावर टेन अपॉन थ्री की पावर टू।
और इसको हम इनफाइनाइट तरीके से लिख सकते हैं। थ्री की पावर एटीन अपॉन थ्री की पावर टेन, ये भी कितना आ जाएगा थ्री की पावर एट के बराबर। तो कभी कभी हमको इस तरीके की जरूरत भी पड़ती है, तो ये हमको इस्तेमाल करना आना चाहिए। तो इस तरीके से आपको Division Rule समझ में आ गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं तीसरे रूल की। तो तीसरे रूल को बोल रहे हैं power of a power rule, यानी कि पावर पे पावर जब चढ़ी होगी तो किस तरीके से आंसर आता है। तो सबसे पहले हम बेसिक देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास लिखा हुआ है टू की पावर थ्री की पावर फोर। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर थ्री, ये लिखा हुआ है, क्योंकि किसी भी चीज की पावर का मतलब क्या होता है कि वो चीज उतनी बार मल्टीप्लाई कर दी गई है। अब टू की पावर थ्री को आप जानते हैं कि हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख देंगे two into two into two. Similarly इसको हम लिख देंगे two into two into two. इस तरीके से हमारे पास टोटल चार ब्रैकेट होने वाले हैं, एक इसका, एक इसका, एक इसका और एक इसका। अब आप देख रहे हैं कि ये जितने भी ब्रैकेट हैं सब मल्टीप्लाई में हैं। तो हमारे पास टोटल टू कितनी बार आया, तीन बार यहाँ से, तीन बार यहाँ से, तीन बार यहाँ से और तीन बार यहाँ से। तो टोटल कितनी बार हो गया, तो तीन और तीन छह और तीन नौ और तीन बारह। तो इसको हम लिख देंगे टू की पावर ट्वेल्व, हमारा क्या आ जाएगा टोटल आंसर। ये बिल्कुल बेसिक से मैं आपको बता रहा हूं। अब इसी चीज को हम बार बार इस तरीके से तो करके नहीं देखेंगे, क्योंकि मान लो अगर हमारे पास नंबर आ गया टू की पावर टेन की पावर फिफ्टीन, तो क्या हम इतने सारे नंबर्स को लिखेंगे क्या? नहीं। तो इसके लिए हमको इस तरीके के फॉर्मूलेज आने चाहिए। तो आप यहाँ पे देखिए कि टू की पावर ट्वेल्व जो है वो किस तरीके से आया, तो टू की पावर थ्री इंटू हमने फोर कर दिया तो टू की पावर ट्वेल्व आ गया। इसी तरीके से अगर इसकी बात करें तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, टू की पावर टेन इंटू फिफ्टीन, यानी कि आंसर आ जाएगा टू की पावर वन फिफ्टी। इस चीज को आप डायरेक्टली भी देख सकते हैं। हम एक और एग्जांपल ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास आता थ्री की पावर फोर की पावर फाइव, तो हम क्या लिखते हैं कि थ्री की पावर फोर इंटू थ्री की पावर फोर इंटू थ्री की पावर फोर कितनी बार लिखा हुआ है, पांच बार लिखा हुआ है। अब आपको मालूम है कि Multiplication Rule किस तरीके से लगाते हैं, तो आप बोलोगे कि बेस सेम है तो थ्री की पावर में four plus four plus four plus four plus four, क्योंकि पांच बार हमने फोर को प्लस किया हुआ है, तो ये कितना आ जाएगा थ्री की पावर में फोर इंटू फाइव, क्योंकि अगर आप चार को पांच बार प्लस कर रहे हो तो फोर इंटू फाइव उसको लिख सकते हैं, तो ये कितना आ जाएगा थ्री की पावर ट्वेंटी, क्योंकि फोर इंटू फाइव ट्वेंटी होता है। तो अब हम हर बार इतने सारे स्टेप्स रिपीट नहीं करेंगे, इसके लिए हम डायरेक्ट फॉर्मूला इस्तेमाल करना सीखेंगे। तो अब हम देख लेते हैं कि ये जो फॉर्मूला है वो किस तरीके से आया। तो यहाँ पे हमारे पास लिखा हुआ है ए की पावर एक्स की पावर वाई, तो इसको हम क्या लिखेंगे, ए की पावर एक्स इंटू ए की पावर एक्स इंटू ए की पावर एक्स, ये कितनी बार मल्टीप्लाई हुआ है, टोटल वाई टाइम्स मल्टीप्लाई है, क्योंकि पावर कितनी है वाई।
तो इस चीज को हम क्या लिखेंगे, इसको हम लिख देंगे ए की power x plus x plus x plus x तक, और ये जो पावर है वो कितनी बार है, यानी कि y टाइम्स है। तो इसके लिए हम इसको क्या बोल देंगे, this is equal to a की पावर में x इंटू वाई। तो इस तरीके से ये फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं। अब इसमें भी वापस वही वाली बात कि अगर हम लेफ्ट टू राइट जा सकते हैं तो राइट टू लेफ्ट भी हमको जाना आना चाहिए। अब इसमें हम एक और चीज बोल सकते हैं कि ए की पावर x की पावर y हो या फिर a की पावर y की पावर x हो, वो एक ही बात है। तो इसको हम लिख देंगे this is also equal to a की पावर y की पावर x, और ये काफी काम आता है। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास लिखा होता है टू की पावर थ्री की पावर फोर, तो इसको हम बोल सकते हैं this is also equal to two की पावर फोर की पावर थ्री। और इसका इस्तेमाल राइट टू लेफ्ट जाने में किस तरीके से किया जाएगा, मान लो कहीं पर लिखा हो टू की पावर टेन, तो इसको हम लिख सकते हैं टू की पावर टू की पावर फाइव या फिर टू की पावर फाइव की पावर टू। तो क्वेश्चन के हिसाब से हमको इस तरीके से नंबर्स को मैनिपुलेट करना आना चाहिए। तो आई होप कि आपको ये वाला रूल समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट रूल की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है power of a product rule, यानी कि दो नंबर मल्टीप्लाई में है और उनकी पावर कुछ x है। तो सबसे पहले हम इसको बेसिक से समझ लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है सिक्स की पावर फोर। अब आपको मालूम है कि हम सिक्स को लिख सकते हैं टू इंटू थ्री, तो यहाँ पे क्या हो गया टू इंटू थ्री की पावर फोर। अब इसी चीज को अगर हम ब्रेक कर देंगे तो ये क्या लिखा हुआ है टू इंटू थ्री पहला ब्रैकेट, क्योंकि पावर फोर है इसका मतलब हम इसी को चार बार खुद से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हमारे पास क्या आ गया, इस तरीके से चार ब्रैकेट आ जाएंगे। अब आपको दिख रहा होगा कि ये जितने भी ब्रैकेट है सारे आपस में मल्टीप्लाई में। तो इसको हम रीअरेंज करके क्या लिख सकते हैं, हम लिख देंगे this is also equal to two into two into two into two into three into three into three into three. तो ये क्या लिखा हुआ है, ये वाला जो ब्रैकेट है ये कितना हो जाएगा टू की पावर फोर, और ये वाला जो ब्रैकेट है वो कितना हो जाएगा थ्री की पावर फोर। तो आप देख सकते हैं कि सिक्स की पावर फोर जो था वो उसके फैक्टर्स में ब्रेक होके टू की पावर फोर इंटू थ्री की पावर फोर में आ चुका है। इसी चीज को हम एक और एग्जांपल से समझ लेते हैं। फॉर एग्जांपल एटीन की पावर थ्री लिखा होता तो इसको हम अपनी मर्जी के हिसाब से अलग अलग फैक्टर्स में ब्रेक कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम इसको लिख सकते थे सिक्स इंटू थ्री की पावर थ्री, या फिर हम इसको लिख सकते थे टू इंटू नाइन की पावर थ्री, या फिर हम इसको और भी ब्रेक कर सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं टू इंटू थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री। अब आप देखिए कि अगर हमने इस तरीके से ब्रेक किया हुआ है तो हमारा आंसर आएगा सिक्स की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री। अगर इस तरीके से ब्रेक किया है तो आंसर आएगा टू की पावर थ्री इंटू नाइन की पावर थ्री, और इस तरीके से किया है तो आंसर आएगा टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर थ्री।
यानी कि अगर प्रोडक्ट है और उन दोनों की कोई पावर है तो वो पावर ए पर भी आएगी और बी पर भी आएगी। ये हमको इस वाले रूल में समझना है। तो ये बेसिक मैंने आपको समझा दिया है। अब इसी चीज को हम फॉर्मूले से देख लेते हैं, जिससे कि हमको ये सारे स्टेप्स बार बार रिपीट ना करने पड़े। तो यहाँ पे लिखा हुआ है ए बी की पावर एक्स। इसका क्या मतलब है कि हमने A B into A B into A B, इसी ब्रैकेट को खुद से ही कितनी बार मल्टीप्लाई कर दिया है, एक्स टाइम मल्टीप्लाई कर दिया है, क्योंकि पावर हमारे पास कितनी है, एक्स है। तो यहां से हम क्या लिख देंगे, this is also equal to A into B into A into B into A into B, ऐसे करते करते ए इंटू बी तक हम पहुंचेंगे और ये सब कितनी बार जाएगा, एक्स टाइम्स। तो यहाँ पे हमें ए इंटू ए कितनी बार देखने मिलेगा, x times. Similarly B into B कितनी बार देखने मिलेगा, एक्स टाइम्स। तो इसको हम लिख देंगे this is also equal to A की पावर एक्स इंटू बी की पावर एक्स। तो यहां से हमारे पास ए बी की पावर एक्स जो है वो इस फॉर्मूले का प्रूफ हमारे पास आ चुका है। अब इसका हमको लेफ्ट टू राइट जाना आ चुका है, हमको राइट टू लेफ्ट जाना भी आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल कहीं पे लिखा हुआ है टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर थ्री, तो इसको हम क्या लिख देंगे, टू इंटू फाइव की पावर थ्री, यानी कि ये कितना आ गया, टेन की पावर थ्री। ये हो गया राइट टू लेफ्ट जाना। तो इस तरीके से हमने फोर्थ वाला रूल समझ लिया है। अब हम बात कर लेते हैं फिफ्थ वाले रूल की। फिफ्थ रूल है power of a fraction rule. तो अगर आपको power of a product rule समझ में आया है तो इस वाले रूल में कुछ भी अलग से बताने जैसा नहीं है। हम इसका डायरेक्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे कि ये आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल कहीं पर लिखा हुआ है फाइव अपॉन थ्री की पावर फोर, तो हम इसको क्या लिखेंगे, हम लिख देंगे this is equal to five by three into five by three into five by three into five by three, क्योंकि पावर फोर है तो हमने चार बार मल्टीप्लाई कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर कितना आ गया, five into five into five into five, और नीचे कितना आ गया, three into three into three into three. तो इसी चीज को हम क्या लिख देंगे, this is equal to five की पावर फोर अपॉन थ्री की पावर फोर। तो इसी तरीके से मान लो हमारे पास लिखा होता टू अपॉन सेवन की पावर थ्री, तो उसको हम डायरेक्टली क्या लिख देते, this is equal to two की पावर थ्री अपॉन सेवन की पावर थ्री। तो ये जो फॉर्मूला है वो किस तरीके से आता है, अब हम वो देख लेते हैं। लेफ्ट हैंड में हमारे पास लिखा हुआ है ए अपॉन बी की पावर एक्स, इसका मतलब हम इसको एक्स टाइम खुद से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ जाएगा a upon b into a upon b. इस तरीके से ये एक्स टाइम्स हम लिख सकते हैं, तो ये हमने इसी का एक्स टाइम्स मल्टीप्लाई कर दिया।
अब आप देख सकते हैं कि ऊपर a इंटू ए कितनी बार आने वाला है, x टाइम्स, और इसी तरीके से नीचे b इंटू बी कितनी बार आने वाला है, x टाइम्स। तो इसको हम डायरेक्टली क्या लिख देंगे, ऊपर आ जाएगा a की पावर x और नीचे आ जाएगा b की पावर x। तो ये जो फॉर्मूला है वो इस तरीके से ड्राइव हो चुका है और आपको इसको इस्तेमाल करना आना चाहिए। वापस से वही वाली बात कि अगर हम लेफ्ट टू राइट जा सकते हैं तो हम राइट टू लेफ्ट भी जा सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं अगले रूल की। नेक्स्ट हमारे पास है zero exponent. Zero exponent क्या कहता है कि अगर किसी भी नंबर की पावर हम जीरो पे रेज कर देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, वन। फॉर एग्जाम्पल हम टू की पावर जीरो लिखेंगे तो वो वन आएगी, अगर हम माइनस टू की पावर जीरो लिखेंगे तो वो भी वन आएगी, अगर हमने पाई की पावर जीरो लिखा तो वो भी वन आएगा, अगर हमने रूट टू की पावर जीरो लिख दी तो वो भी वन आएगी। इसी तरीके से आप कोई सा भी नंबर ले लो, माइनस वन बाय सेवन की पावर जीरो वो भी वन आएगा, टेन अपॉन थ्री की पावर जीरो वो भी वन आएगा। यानी कि आप कोई भी रियल नंबर ले लो, फॉर एग्जाम्पल आपने एक रियल नंबर ले लिया ए और उसकी पावर चढ़ा दी जीरो, तो वो कितना आ जाएगा, वन। ये होता है zero exponent का रूल। बस इसमें एक चीज आपको याद रखनी है कि यहाँ पर ए जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आपको मालूम होनी चाहिए कि zero exponent वाला जो रूल है वो ए की वैल्यू जीरो आने पर नहीं लगता। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जीरो की पावर जीरो वन के बराबर नहीं होगी और जीरो की पावर जीरो अनडिफाइंड होती है, यानी कि इसके बारे में हम कुछ भी नहीं बता सकते। जिस तरीके से जीरो से डिवाइड करने को हम अनडिफाइंड बोलते हैं, इम्पॉसिबल बोलते हैं, इसी तरीके से जीरो की पावर जीरो को हम अनडिफाइंड बोलते हैं, यानी कि इसके बारे में हम कुछ भी नहीं बता सकते। तो हम देख लेते हैं कि ये जो zero exponent का रूल है इसका प्रूफ किस तरीके से होता है। तो हमने इस वाले रूल में पढ़ा था कि a की पावर x अपॉन a की power y is equal to a की पावर x माइनस वाई। तो इसमें अगर हम y की जगह x रख दें, यानी कि y इक्वल टू एक्स, तो हमारे पास क्या आएगा, a की पावर x अपॉन a की पावर x। आप देख सकते हैं हमने y की जगह x पुट कर दिया, तो राइट हैंड साइड में हमारे पास बनेगा a की पावर x माइनस एक्स। अब सबको मालूम है कि x माइनस एक्स कितना हो जाएगा, जीरो। तो राइट हैंड साइड पे हमारे पास आ चुका है a की पावर जीरो, और ऊपर और नीचे अगर सेम नंबर होता है तो वो नंबर कट जाता है, तो ये नंबर इससे कट जाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास बचेगा वन। तो इस तरीके से हम लिख देंगे कि a की पावर जीरो किसके बराबर आ चुका है, वन के बराबर। अब यहाँ पर आप एक चीज नोटिस कर सकते हैं कि हमने a जो है कोई भी नंबर लिया हुआ है, इसके लिए हम बोल देंगे a is any real number, यानी कि a रेशनल इरेशनल कोई सा भी नंबर हो सकता है। रियल नंबर क्या होते हैं अगर आपको ये नहीं मालूम तो ऊपर आई बटन पे वीडियो आ रहा है, आप उसको क्लिक करके देख सकते हैं कि रियल नंबर हम किसे कहते हैं।
तो यहाँ पर आपको एक चीज समझ में आ गई होगी कि किसी भी नंबर की पावर जीरो अगर होती है तो उसका आंसर कितना आता है, वन आता है। तो यहाँ पे हम एक चीज साफ साफ देख सकते हैं कि हमने अगर a इक्वल टू जीरो लिया होता तो आप देखिए कि इस वाले स्टेप में डिवाइड किससे हो जाता, जीरो से, और जीरो से डिवाइड इम्पॉसिबल होता है, तो इस वजह से हम a इक्वल टू जीरो इस केस में नहीं ले सकते। तो यहाँ पे हमने ये चीज इसलिए मेंशन कर दी है। तो इस तरीके से zero exponent का जो रूल है वो आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम negative exponent की बात कर लेते हैं। negative exponent के रूल को हम इजीली समझ सकते हैं। हमने पिछले रूल में देखा था zero exponent, जिसमें हमने देखा था कि a की पावर जीरो किसके बराबर होती है, वन के बराबर, जिसमें हम बोलते हैं कि a जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। अब आप देखिए कि हमारे पास वन अपॉन ए की पावर x है, इसमें हम ऊपर वाले वन को लिख सकते हैं a की पावर जीरो। तो हमारे पास क्या आ गया, a की पावर जीरो अपॉन ए की पावर x। आप देखिए कि हमने ये वाले वन को a की पावर जीरो इधर पुट कर दिया। अब ये वाला रूल हमको मालूम है, ये सेकंड नंबर का रूल है, तो यहां से हम इसको क्या लिख देंगे, this is equal to a की पावर जीरो माइनस एक्स। अब जीरो से माइनस कुछ भी करो तो वो नंबर सेम वैसे का वैसा ही रहेगा, तो इसके लिए ये कितना आ जाएगा, a की पावर माइनस एक्स। तो यहां से हमारे पास क्या आ गया, वन अपॉन ए की power x is equal to a की पावर माइनस एक्स। इसका इस्तेमाल किस तरीके से होता है, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास लिखा हुआ है टू की पावर माइनस थ्री, तो हम इसको लिख सकते हैं वन अपॉन टू की पावर थ्री, क्योंकि अभी हमने देखा कि अगर नेगेटिव में पावर होती है तो जो नंबर होता है वो डिनोमिनेटर में चला जाता है। तो टू की पावर माइनस थ्री थी, इसलिए हमने इसको वन अपॉन टू की पावर थ्री लिख दिया, और टू की पावर थ्री होता है एट, इसलिए आंसर कितना आ गया वन अपॉन एट। इसी तरीके से कहीं पे लिखा होता फाइव की पावर माइनस टू, तो इसको हम लिख देते वन अपॉन फाइव की पावर टू, और ये कितना हो जाता one upon twenty five. For example हमारे पास लिखा हुआ था वन अपॉन थ्री की पावर माइनस थ्री। अब आप देखिए कि जो थ्री है वो नीचे ऑलरेडी डिनोमिनेटर में है, तो इस पे पावर अगर नेगेटिव की है तो अब ये नीचे से ऊपर चले जाएगा, तो इसके लिए हम इसको क्या लिख देंगे, this is equal to three की पावर थ्री। अब देखिए कि माइनस की वजह से नंबर डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में आ गया, यानी कि नीचे से ऊपर आ गया है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, क्योंकि थ्री की पावर थ्री कितनी होती है ट्वेंटी सेवन। इसी तरीके से अगर हमारे पास लिखा हुआ होता वन अपॉन टू की पावर माइनस फोर, तो हम क्या बोलेंगे कि टू ऑलरेडी डिनोमिनेटर में है और उस पर अगर नेगेटिव पावर है तो वो न्यूमरेटर में चला जाएगा, यानी कि नीचे से ऊपर, तो पावर प्लस की हो जाएगी, तो टू की पावर फोर हो जाएगा, और ये कितना आ जाएगा टू की पावर फोर है सिक्सटीन, तो इसका आंसर सिक्सटीन आ गया। तो इस तरीके से negative exponent आपको समझ में आ रहा होगा। तो अगला रूल होता है फ्रैक्शनल exponent, जो कि इस तरीके से आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। ये इस वीडियो में मैं कवर नहीं कर रहा हूं क्योंकि इसके लिए आपको रेडिकल समझना आना चाहिए, जो कि हम किसी और दिन किसी और वीडियो में देखेंगे।
ऊपर वाले ये जो सेवन रूल्स हैं ये आपको अच्छे से आने चाहिए, इसीलिए मैंने इस वीडियो में इनको अच्छे से कवर किया हुआ है। तो वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने मिला है तो आप वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको अगर कोई डाउट आता है या आपको मेरे से कुछ बात करनी है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा जिससे कि उनको भी अच्छी तरीके से मैथ्स समझ में आ जाए। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।